इस वीडियो में करना का है इस वीडियो में आपका लाश्ट एक्सरसाइस कोश्चन है डिशनरी टॉपिक का आपको इसमें क्या करना है आपको यूजर से इंपुट लेनी है और स्टोर करवानी है डिक्षनरी में अभी तक आप डिक्षनरी को यूज कर रहे थे लेकिन आप डिक्षनरी खुद बनाते थे लेकिन अब आपको यूजर से इंपुट लेनी है और उसे आपको डिक्षनरी में स्टोर करवानी है इंपुट आपको किस चीज के लिए चीए आपको इंपुट चीए नेम के लिए आपको input चाहिए एक section के लिए और आपको input चाहिए subject के लिए और इन सभी का data type जो होना चाहिए वो मैंने यहाँ पर लिखा है string, int और string और subject होनी चाहिए टूपल में अब मैं बताता हूँ आपको output क्या करवानी है आपको output में पूरे dictionary को print करवाना है और उसके बाद अगर हमारे student का class वो 9 से कम है तो आपको print करवाना है your exam from 15 अगर आपको student का class 9 से उपर है तो उसके लिए आपको print करवाना है your exam is from 20 अब मैं इसका output दिखाता हूँ आपका output कैसे generate करना है तो यह देखे हमारा सबसे पहले नेम पूछ रहा है internal name मैं हर्स जैन प्रिंट करवाता हूँ इंटरियोर क्लास अगर मैं यहां का 10 करवा हूँ और इंटरियोर सेक्शन सेक्शन है हमारा सी ओके अब हमारा subject पूछ रहा है subject हमारे comma separated देना है तो मैं यहां डालता हू maths, physics, chemistry, english, sst, ok तो यह देखे है हमारे पास proper पूरा dictionary print हो रहा है सबसे पहले name आ रहा है फिर class आ रहा है फिर section आ रहा है और फिर subject में पूरा का पूरा tuple आ रहा है और हमारे पास यहां पे print हो रहा है हर्ज जैन, your exam is from 20 हमने जो यहां पे name डाला था वो और उसके बाद your exam is from 20 prepare और 5 subject और यहां पे हमने जितना subject डाला है उसको count करके यहां पे 5 subject भी दिखा रहा है I hope आपको एक question clear होगा और आप इसे जरूर try करेंगे thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content